दोस्तों आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि बाजार किस डायरेक्शन में जा रहा है, इसको आप कैसे पहचान सकते हैं। सिर्फ डायरेक्शन ही नहीं, एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम के अंदर कितना ऊपर जा रहा है, कितना नीचे जा रहा है, यानी शॉर्ट टर्म में बुलिश है या बेरिश है, लॉन्ग टर्म में बुलिश है या बेरिश है, ये बड़ा टाइम फ्रेम क्या कह रहा है। और ये सारी अगर आप एनालिसिस करना चाहते हैं तो यकीन मानिए बहुत सिंपल सी एनालिसिस है जो हर कोई अपने घर पे बैठ करके कर सकता है। यानी technical analysis के अंदर दोस्तों इतनी पावर होती है कि आप एक सेकंड के अंदर बायस्ड हो सकते हो, जी मार्केट तो बुलिश लग रही है मुझे और मैं बुलिश की तरफ ही बायस्ड हूँ। और कभी कभार जब मार्केट एक या दो दिन गिर जाता है तो उस गिरावट में भी आपको अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। तो आपको हम सिखाने वाले हैं आज की वीडियो में RSI with multi time frame, यानी RSI जो इंडिकेटर है जिसका फुल फॉर्म होता है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, ये किस तरीके से वर्क करता है और किस तरीके से मल्टी टाइम फ्रेम पे आपको ये समझाने की कोशिश करता है कि मार्केट की डायरेक्शन फिलहाल क्या चल रही है। तो एक single indicator one man army है, हर इंडिकेटर बहुत अच्छा होता है, हर इंडिकेटर की अपनी इंपॉर्टेंस है, लेकिन RSI थोड़ा सा फेमस इंडिकेटर है और बहुत बखूबी काम भी करता है। तो यही दोस्तों आपको समझाने की कोशिश करेंगे कैसे काम करता है। बहुत सारे लोगों को दोस्तों ये मानना है कि इंडिकेटर वर्क नहीं करते, इंडिकेटर आपको पैसा बना के नहीं दे सकते। तो मैं इस धारणा से पूरी तरीके से एग्री नहीं करता, मतलब मैं बिल्कुल इसके अगेंस्ट हूँ। इंडिकेटर अपना बखूबी काम करते हैं। इंडिकेटर का काम है प्राइस को फॉलो करना, जिस भी बेस पे उसको बनाया गया है उस चीज़ को फॉलो करना। आप अगर प्राइस को फॉलो कर रहे हो, इंडिकेटर भी आप प्राइस को फॉलो कर रहे हैं। आप इंडिकेटर से पैसा नहीं बना पा रहे, वो आपकी प्रॉब्लम है। ठीक इसी तरीके से दोस्तों आप इसको मान सकते हैं, जिस तरीके से सुई अपना काम एक पर्टिकुलर जगह पर ही कर सकती है, तो इसी तरीके से एक पर्टिकुलर चीज़ एक पर्टिकुलर जगह पर ही काम कर सकती है। आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि भाई सुई हर जगह काम करे, भाई सुई ड्रिल भी कर दे, ये भी कर दे, भाई सुई, सुई का काम सुई ही कर सकती है। इसी तरीके से इंडिकेटर भी अपनी अलग अलग स्ट्रेंथ रखते हैं, तो ज़रूरी नहीं कि हर सेगमेंट में वो काम करे, लेकिन इंडिकेटर अच्छे से काम करते हैं, अच्छे से पैसा बनाकर दे सकते हैं, लेकिन आप उस लेवल तक नहीं पहुंच पाए कि आप उसकी साइकोलॉजी, उसके माइंडसेट को डेवलप कर पाए। तो इंडिकेटर किस तरीके से आपको बेहतर बता सकता है कि मार्केट की डायरेक्शन क्या चल रही है, आज की वीडियो में दोस्तों जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal। पीछे दोस्तों मैंने स्क्रीन ओपन करके रखी है और यहाँ पर देखिए मैंने FYERS का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म ओपन करके रखा है। अब इस प्लेटफॉर्म में मेरे को बेनिफिट क्या मिल रहा है कि मैं इसके ऊपर मल्टीपल चार्ट्स लगा सकता हूँ। जैसे कि आप ये देखिए, यहाँ से मैंने मल्टीपल चार्ट लगाया है। जैसे कि आप देखिए इसमें तीन पार्ट्स के अंदर ही डिवाइडेड है। तो जब ये तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड है उसके ब्याह पर मैंने यहाँ पर ये चार्ट लगा लिया है। तो मैं इस तरीके से भी लगा सकता हूँ, इस तरीके से भी लगा सकता हूँ, इस तरीके से भी लगा सकता हूँ, यानी मल्टीपल, मतलब जैसा मैं चाहूँ वैसा लगा सकता हूँ। यहाँ देखिए एट यहाँ पर लगा सकते हैं, तो बहुत सारे मल्टीपल चार्ट मैं यहाँ लगा सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर मल्टीपल चार्ट लगाया है।
ठीक है। अब मल्टीपल चार्ट लगा के दोस्तों मुझे यहाँ बेनिफिट क्या मिलता है कि मैं अलग अलग टाइम फ्रेम के अंदर RSI लगा सकता हूँ। तो यहाँ देखिए सबसे पहले मैंने क्या करा है, यहाँ देखिए मैंने निफ्टी 50 लगाया है वन डे के टाइम फ्रेम पर और उसके ऊपर एक RSI लगा दिया है। और RSI की दोस्तों जो सेटिंग मैंने यहाँ पर रखी है, सेटिंग्स आप देख सकते हैं, अपर लिमिट 60 रखी है, लोअर लिमिट 40 रखी है, मिडल वाली लाइन मैंने हटा दी है और इसी तरीके से मैंने इन सभी चार्ट्स के अंदर यही सेम सेटिंग रखी है। यहाँ पर बस टाइम फ्रेम के अंदर थोड़ा थोड़ा यहाँ चेंजिंग है, जैसे कि ये वाला चार्ट आप देखेंगे ये वन डे के टाइम फ्रेम पर है, ये वन वीक के टाइम फ्रेम पर है और ये वाला वन मंथ के टाइम फ्रेम पर है। अब ये जो चार्ट है ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का लगा हुआ है, क्योंकि मैं एक एनालिसिस कर रहा था, तो मैं यहाँ पर फिलहाल निफ्टी 50 इंडेक्स वापस लगा देता हूँ। तो यहाँ लगाते हैं निफ्टी 50 इंडेक्स, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो गया, निफ्टी 50 इंडेक्स वन मंथ का टाइम फ्रेम, वन वीक का टाइम फ्रेम, वन डे का टाइम फ्रेम। अब ये चीजें लगाने से हमें क्या बेनिफिट मिलेगा, हम ये पहचान सकते हैं, हम ये समझ सकते हैं कि छोटे टाइम फ्रेम के अंदर मार्केट बुलिश है या बेरिश है, बड़े टाइम फ्रेम में मार्केट बुलिश है या बेरिश है, या बिगर टाइम फ्रेम में मार्केट बुलिश है या बेरिश है। और ज़बरदस्त प्रिडिक्शन इसके ऊपर की जा सकती है, यानी एक एनालिसिस की जा सकती है कि फिलहाल ये इंडिकेटर क्या स्ट्रेंथ दिखा रहा है। अब RSI indicator के बारे में जिनको नहीं पता, थोड़ा सा मैं उनके बारे में बता देता हूं कि RSI indicator एक ऑसिलेटर है, ठीक है। ऑसिलेटर दोस्तों क्या होता है, ये ऑसिलेटर के बारे में हमने पहले नहीं सुना है। ऑसिलेटर दोस्तों बेसिकली होता है एक पर्टिकुलर लेवल पर ये ऑसिलेट करते हैं। जैसे कि मान लेते हैं ये दो लाइन है, ठीक है, और एक का लेवल है ज़ीरो और एक का लेवल है हंड्रेड, ठीक है, और ये है RSI indicator. तो जो RSI की लाइन है ना, वो ज़ीरो से लेकर हंड्रेड तक मैक्सिमम ऑसिलेट कर सकती है, मैक्सिमम। अब इसके अंडर में भी ऑसिलेट कर सकती है और मैक्स टू मैक्स हंड्रेड जा सकती है और मैक्स टू मैक्स ज़ीरो जा सकती है। इसका दोस्तों पूरा नाम होता है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। और इसको अगर मैं सिंपल भाषा में समझाऊं, बहुत ज़्यादा मैं फॉर्मूलाज वगैरह के अंदर ना जाऊं, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, तो आप इसको सिर्फ इस तरीके से समझिए कि अगर मार्केट के अंदर हंड्रेड डेज का ट्रेड हुआ है, ठीक है, सौ दिन तक मार्केट के अंदर ट्रेडिंग हुई है, यानी हंड्रेड कैंडल्स बनी है, तो मान लेते हैं कि इन हंड्रेड में से सिक्सटी कैंडल बुलिश थी, ठीक है, और फोर्टी कैंडल्स बियरिश थी। ये देखिए प्रॉपर कैलकुलेशन नहीं है, ये एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं है, मैं आपको सिर्फ एक एग्जांपल दे रहा हूँ ये किस तरीके से स्ट्रेंथ को पहचानता है। तो हमने क्या कहा, सिक्सटी बुलिश थी, फोर्टी बेरिश थी। अगर कुछ ऐसा सिनेरियो हमें दिखाई देता है तो ये RSI का जो लेवल होगा वो होगा सिक्सटी, क्योंकि सिक्सटी बुलिश थी। अगर RSI में सेवेंटी बुलिश है, यानी RSI ने देखा अभी सेवेंटी कैंडल्स बुलिश है, तो RSI का लेवल हो जाएगा सेवेंटी। अगर एटी कैंडल बुलिश है तो इसका लेवल हो जाएगा एटी। ठीक इसी तरीके से अगर बेयरिश कैंडल ज़्यादा हो जाती है तो ये अपने लेवल्स को नीचे ले आता है, ठीक है, ये ऊपर नहीं लेके जाएगा। बुलिश में तो ऊपर लेके जा रहा है लेवल्स, लेकिन जितनी बेयरिश कैंडल होगी उतना ले, नीचे लेकर आएगा। जैसे कि मान लेते हैं कि 80 बेयरिश कैंडल हो जाती है और 20 बुलिश रहती है, तो आप कहोगे जी 80 होना चाहिए, नहीं 80 नहीं होना चाहिए, ये अपोजिट डायरेक्शन में काम करता है। तो अगर बुलिश 20 रह गई है तो इसका लेवल 20 ही रह जाएगा, और ये आपको क्या इंडिकेट करेगा, मार्केट तेजी से गिर रहा है। तो यानी आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि RSI का लेवल जितना ज़्यादा ऊपर होगा मार्केट उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ट्रेंड में होगा, और RSI का लेवल जितना ज़्यादा नीचे होगा मार्केट उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड में होगा। और इसके अंदर एक मिडल लाइन हम लेते हैं जो होती है 50 की लाइन, और ये जो 50 की लाइन दोस्तों होती है मिडल वाली, ये 50 की लाइन क्या कहती है कि अगर मार्केट 50 से ऊपर चल रहा है तो हम बुलिश मानते हैं, मार्केट अगर 50 से नीचे चल रहा है तो बेयरिश मानते हैं। और एक बहुत ही मिसकंसेप्शन RSI के अंदर और है, वो क्या है कि RSI अगर 70 से ऊपर चल रहा है तो हम इसको ओवरबॉट मानते हैं। ओवरबॉट का दोस्तों मतलब ये हो रहा है, ये मतलब है कि मार्केट के अंदर अधिकतर खरीदारी हो सकती हो चुकी है, मार्केट अब यहाँ से गिर सकता है। और अगर RSI 30 के लेवल पे पहुंच जाता है तो हम इसको ओवरसोल्ड मानते हैं कि मार्केट अधिकतम बिकवाली हो चुकी है, अब यहाँ से मार्केट ऊपर जा सकता है। और ये धारणा मेरे हिसाब से बिल्कुल गलत है, बिल्कुल फेक है। आप एक चीज़ बताइए कि RSI अगर 70 पर पहुंच गया, यानी 100 में से 70 कैंडल्स बुलिश आ रही है, ये सिर्फ एग्जांपल ले रहे हैं, एग्जैक्ट ऐसे काम नहीं करता फॉर्मूला, लेकिन कुछ कुछ ऐसे ही काम करता है। तो अगर 70 कैंडल्स बुलिश आ रही है तो मार्केट तो तेजी में है ना, तो तेजी में तो मार्केट कितना भी तेज हो सकता है। मार्केट 4-5 दिन रुक जाए, खुला छोड़ दो तो स्टॉक तो चाहे 50% भाग जाए, 100% भाग जाए, तो समझ रहे हैं। तो अगर आप 70 के लेवल पे इसको ओवरबॉट मानेंगे, ये धारणा गलत है। अगर आपको वहां पर वीकनेस दिखाई देती है तो बात अलग है, अदरवाइज 70 के ऊपर मार्केट बहुत बुलिश है। आपको सिर्फ इतना ही समझना है कि अगर मार्केट जितना ऊपर चल रहा है, यानी 50 से ऊपर चल रहा है, 60 70 चल रहा है, तो मार्केट बुलिश है। और मार्केट अगर 50 से नीचे चल रहा है, 40 के नीचे चल रहा है, 30 के नीचे चल रहा है, तो मार्केट बेरिश है। ये ओवरबॉट और ओवरसोल्ड अपने दिमाग से निकाल दो, क्योंकि ये आपको ट्रैप करा देते हैं, ठीक है। चलिए अब इसी के हिसाब से हम एक बार अपने चार्ट्स को देखते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं कि हम ये कैसे पहचाने कि निफ्टी बुलिश है या बेरिश है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने RSI की सेटिंग्स मैं दिखा देता हूँ, जो मैंने सेटिंग्स रखी है। जैसे कि आप देखिए ये सेटिंग्स है जिसमें मैंने RSI अपर लिमिट 60 रखी है, लोअर लिमिट 40 रखी है। अब इसको रखने का मतलब यही है कि हम 10-10 पॉइंट्स का मार्जिन ले रहे हैं। अगर मार्केट 60 से ऊपर चल रहा है तो हम मानेंगे बुलिश है, अगर मार्केट 40 से नीचे चल रहा है तो हम इसको बेरिश मानेंगे। सिर्फ इतनी ही कैलकुलेशन के साथ हम ये काम कर रहे हैं। तो हर टाइम फ्रेम के अंदर सेम इंडिकेटर लगा दिया है, टाइम फ्रेम अलग अलग है। अब मैं आपसे ये कहता हूँ, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि ऑल ओवर मार्केट का ट्रेंड क्या कह रहा है, यानी बड़ा टाइम फ्रेम मार्केट अभी क्या कर रही है, बुलिश है बेरिश है क्या है। तो सबसे पहले आप क्या देखेंगे, वन मंथ का टाइम फ्रेम देखेंगे। अब वन मंथ के टाइम फ्रेम पे आपने क्या देखा, ये देखिए कि ये 60 से ऊपर चल रहा है, ठीक है। अगर ये 60 से ऊपर चल रहा है तो हम क्या कहेंगे जी, निफ्टी तो बुलिश है, क्योंकि हमने निफ्टी का चार्ट लगाया हुआ है। निफ्टी क्या है, बुलिश है। चलिए हमने ये देख लिया कि जी बिगर टाइम फ्रेम के अंदर निफ्टी बुलिश है। प्लस इसकी एक पावर और देखना, जब इसने ये 60 से ऊपर गया था उस समय मार्केट था 18,000 के आसपास, निफ्टी कितना था 18,000 के आसपास। 60 से नीचे ये आया ही नहीं है, लगातार ऊपर गया है। और अभी मार्केट कितने में चल रहा है, 24,000 के आसपास, यानी 6,000 पॉइंट्स की मूवमेंट निफ्टी के अंदर मिल चुकी है और RSI ऑलरेडी 60 से ऊपर चल रहा है। यानी हमने कहा था कि 70 जो है वो ओवरबोट है, ओवरबोट हुआ कहाँ, देखिए 18,000 से लेकर 24,000 पहुंच गया, 6,000 तो ऊपर पहुंच गया ये, तो ये तो बहुत एक्सट्रीम लेवल पे ऊपर चला गया। तो इस तरीके की मोमेंटम आपको मिल जाता है। तो आपने ये देखा है कि जी 60 से ऊपर है वन मंथ के अंदर तो बुलिश है। फिर आपको थोड़ा और कंफर्मेशन चाहिए जी पर्टिकुलर ये वीक वाले में बता दो कि वीक में क्या है। तो फिर हम आते हैं वीक वाले टाइम फ्रेम पे। तो वीक वाले टाइम फ्रेम में भी आप देख रहे हैं मार्केट कॉन्टिन्यूसली 60 से ऊपर ही बना हुआ है। यहाँ देखिए अभी तक 60 से ऊपर बना हुआ है, तो लगातार आप देखिए मार्केट अभी भी बुलिश है। तो जब दोनों टाइम फ्रेम आपको ये बोल रहे हैं जी यहाँ भी बुलिश है और यहाँ भी बुलिश है, तो जब आप ट्रेड लेने जाते हो, जब आपको लगता है कि मैं कोई अपना ट्रेड लूँ, मैं बुलिश बायस्ड रहूँ या सेलिंग बायस्ड रहूँ, तो मैं क्या करूँ? और कई बार एक दो दिन मार्केट गिरता है तो आप घबरा जाते हो। तो आपको पता है कि दो सपोर्टर बैठे हैं, भाई मंथ वाला सपोर्टर भी बैठा है, वीक वाला सपोर्टर भी बैठा है, और दोनों कह रहे हैं जी मैं बुलिश हूँ। तो पहली बात इतनी जल्दी मार्केट को नीचे आने देंगे नहीं, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट बड़े टाइम फ्रेम में बुलिश है। उसके बाद आप आते हो वन डे के टाइम फ्रेम पे। जैसे कि आपने यहाँ देखा ये भी 60 से ऊपर चल रहा था 12 तारीख के बाद, ये देखिए 12 तारीख के बाद ये 60 से ऊपर चल रहा था, यानी 12 जून से लेकर अभी तक ये 60 के ऊपर है। और मार्केट देखिए एक दो दिन ज़रूर मार्केट ने थोड़ा सा पैनिक करा, लेकिन कॉन्टिन्यूसली मार्केट ऊपर है। और ये 23,000 से मार्केट शॉर्टर टाइम फ्रेम में 24,300 तक तो आ गई है। 1200-1300 पॉइंट्स की मूवमेंट तो मार्केट ने ऑलरेडी दे दी है कुछ ही दिनों के अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से आपने ये देखा कि ऑल ओवर जब मार्केट आपको बुलिश कह रही है, ये भी बुलिश कह रहा है, तो छोटे टाइम फ्रेम पर आकर के आप ये देख सकते हो कि मार्केट बुलिश है। तो उसके हिसाब से अपना बुलिश बायस्ड रह करके अपनी कोई स्ट्रेटजी डिजाइन कर सकते हो, आप अपने हिसाब से उसको देख सकते हो। अब एक चीज़ दोस्तों बड़ी इंपॉर्टेंट है जो बहुत बार हम पैनिक करते हैं। पैनिक हम किस चीज़ में करते हैं, कई बार मार्केट बहुत तेज़ी से नीचे गिर जाता है। जैसे कि देखिए ये इलेक्शन वाले टाइम भी मार्केट एकदम तेज़ी से नीचे गिर गया था और ये RSI देखिए ये 40 से नीचे नहीं गया था। तो अगर RSI 40 से नीचे नहीं जा रहा तो सबसे पहले वो बेयरिश नहीं हुआ। ये दोनों कह रहे हैं जी हम बुलिश है, हम 60 से ऊपर है, और ये भाई साहब 40 पर आ गए। तो ये दोस्तों ऐसा लेवल आ गया था जहां पर आपको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती थी। यानी यहाँ देखिए ये 40 पर आ गया, 50 पर आ गया, लेकिन फोर्टी से नीचे नहीं गया। तो अगर इसका सेंटिमेंट थोड़ा सा डाउन हुआ है, अगर ये सिक्सटी से नीचे आया है, तो यहाँ पर एक सेंटिमेंट बनता है, बाय ऑन डिप्स वाली सेंटिमेंट आप कह सकते हैं कि बाय ऑन डिप्स बनता है। लेकिन स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस बड़ा ज़रूरी है। अगर फोर्टी से नीचे आगे तेजी से गिर सकता है, नुकसान कभी भी हो सकता है, तो वो आपको अपनी स्ट्रेटेजी के अंदर इंप्लीमेंट करना पड़ेगा कि आप इसको किस तरीके से देखें। लेकिन एक चीज़ आप ज़रूर रखें कि अगर ये फोर्टी से नीचे नहीं आ रहा, फोर्टी के ऊपर ऊपर बना हुआ है, तो यहाँ पर पुल बैक होने के ज़्यादा चांसेस है। शॉर्टर टाइम फ्रेम में क्या होगा, पुल बैक हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको कुछ पुराने चार्ट्स दिखाता हूँ, ये देखिए मार्केट वापिस से फोर्टी के आसपास आया और फिर वापस ऊपर चला गया। क्यों? क्योंकि बिगर टाइम फ्रेम ऑलरेडी सिक्सटी से ऊपर है, यानी ऑल ओवर sentiment तो बुलिश ही दिख रहा है। अब यहाँ देखिए ये सिक्सटी से ऊपर नहीं जा पा रहा, फोर्टी से नीचे नहीं जा पा रहा है, तो साइडवेज, लेकिन साइडवेज होने के बावजूद आपको पता है ऑल ओवर मार्केट का जो ट्रेंड है वो बुलिश है, तो यहाँ पर sentiment बुलिश है। और जब भी ये सिक्सटी से ऊपर जा रहा है तो मार्केट तेजी से ऊपर जा रहा है। ये देखिए कितना स्ट्रांगली ये ऊपर जा रहा है। और नीचे आने के बाद अगर ये फोर्टी फिफ्टी के आसपास आ रहा है तो वापस पुल बैक मार जाता है। अब ये वाला देखिए ट्रेंड, ये देखिए सिक्सटी से ऊपर गया था इस लेवल पर, दिसंबर से पहले का हम दिखा रहे हैं। अब यहाँ भी देख लेते हैं, देखिए दिसंबर से पहले ही देखिए पूरा, ये देखिए दो हज़ार इक्कीस, बाईस और ऑलमोस्ट तेईस, ये क्या रहे हैं, सिक्सटी से ऊपर रहे हैं। अगर ये सिक्सटी से ऊपर रहे हैं तो मार्केट स्ट्रांगली बुलिश रहा। जब ये सिक्सटी से ऊपर आए थे मार्केट उस टाइम देखिए बारह बारह तेरह हज़ार पे था जब निफ्टी सिक्सटी से ऊपर यहाँ पर आया था वन मंथ के टाइम फ्रेम पे, तब से देखिए ऊपर है। तो ये तो ऑलरेडी ऊपर है, दो तीन साल से ऊपर है, इसने शॉर्ट सिग्नल दिया ही नहीं। वीक वाले ने दिया होगा बीच बीच में, देखिए वीक वाला सिक्सटी से नीचे आया था, स्ट्रेंथ लूज हुई थी बीच बीच में, लेकिन ये देखिए इसने भी दिसंबर में एक बुलिश सिग्नल दिया था, ठीक है, और इसने भी दिसंबर से थोड़ा सा पहले सिक्सटी से ऊपर गया था। तो जब ये गया था उसके बाद से आप मार्केट के अंदर तेजी देख सकते हैं कि किस तरीके से मार्केट के अंदर sentiment बना। ये देखिए ये गया सिक्सटी से ऊपर गया और ये देखिए निफ्टी किस तरीके से तेजी में चला गया, इक्कीस हज़ार, मतलब बीस हज़ार से सीधा कुछ ही दिनों के अंदर चार पांच ट्रेडिंग सेशन में ही ट्वेंटी वन के ऊपर चला गया, ट्वेंटी वन से भी ऊपर चला गया। तो इस तरीके से दोस्तों आप मल्टीपल टाइम फ्रेम के अंदर अपना काम कर सकते हो और पहचान सकते हो कि किस तरीके से आप मार्केट के अंदर बाय ऑन डिप्स कहाँ करना है। काफ़ी लोग कहते हैं जी बाय ऑन डिप्स करिए, लेकिन बाय ऑन डिप्स तब कर सकते हैं जब ये वाला भी कह रहा है बुलिश हूँ, ये वाला भी कह रहा है जी मैं बुलिश हूँ, लेकिन वन डे वाला टाइम फ्रेम आपको कह रहा है कि जी मैं थोड़ा सा नीचे आ गया हूँ, वापस ऊपर जा सकता हूँ, ठीक है, तो वहाँ बाय ऑन डिप्स कर सकते हैं। लेकिन शर्त ये है कि फोर्टी से ऊपर ऊपर, फोर्टी से नीचे आ रहा है तो स्ट्रेंथ वीक हो सकती है। और आपको हमेशा ये सोचना है कि बाजार में जब भी आप कोई ट्रेड लेते हैं तो वो कभी भी नुकसान में जा सकता है। तो अगर वो प्रॉफिट में जा रहा है तो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर वो नुकसान में जा रहा है तो आपका एग्जिट प्लान क्या है, आप कब उससे एग्जिट करोगे, और कभी भी इतना नुकसान नहीं लेना आपको कि आपकी कैपिटल वो जीरो कर दे। तो ये चीज़ आपको सोच समझ के करनी पड़ती है, रिस्क मैनेजमेंट का पार्ट होता है ये। अब चलिए ये हमने निफ्टी की बात करी, हम एक बार एक दूसरा स्टॉक ले लेते हैं, तो कोई एक स्टॉक उठा लेते हैं, कोई सा भी स्टॉक उठा लेते हैं, एक स्टॉक ऐसा उठाते हैं जो बहुत स्लो चलता है। तो फॉर एग्जांपल मारुति उठा लेते हैं, मारुति थोड़ा स्लो चलता है, हिंदुस्तान यूनिलीवर भी स्लो ही चलता है। चलिए मारुति फिर भी हमने कंसिडर कर लिया। तो मारुति जब हमने देखा तो मारुति यहाँ पर देखिए, ये दिख रहा है मारुति, ठीक है, वन मंथ के टाइम फ्रेम पे। अब इसको वन वीक का टाइम फ्रेम पे लगाते हैं मारुति, ठीक है, और यहाँ भी लगाते हैं मारुति इस वाले टाइम फ्रेम पे। चलिए जी, हमारी 800 लग गई है। चलिए अब मारुति क्या कह रहा है आपसे, बिगर टाइम फ्रेम में मैं 60 से ऊपर हूँ, ये देखिए 60 से ऊपर है, मैं बुलिश हूँ। जब ये 60 से ऊपर आया था उस उस टाइम ये मारुति था 9 से दस हज़ार पे, और अभी ये बारह हज़ार पे चल रहा है, और कुछ ये सात आठ महीने हुए हैं, तो सात आठ महीने में बीस परसेंट के आसपास भागा है। और यहाँ देखिए वन वीक के टाइम फ्रेम पे क्या था, ये ऊपर जा रहा था, लेकिन अब सिक्सटी से नीचे आ गया है। तो अब कहने का मतलब क्या है भी, बहुत बिगर टाइम फ्रेम में तो बुलिश है, लेकिन वन वीक के टाइम फ्रेम में थोड़ा सा वीक होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो वो वाली स्ट्रेंथ इसके अंदर नहीं लग रही है जो इस समय लग रही थी, जो इस समय लग रही थी वो स्ट्रेंथ फिलहाल नहीं है। तो यानी थोड़ा सा वीक हो रहा है, बड़े टाइम फ्रेम पे वीक हो रहा है। तो आपको ऑलरेडी पता लग गया एक पर्टिकुलर स्टॉक एक लेवल के ऊपर वीक हो रहा है। साथ में अगर हम वन डे के टाइम फ्रेम पे आते हैं तो यहाँ पर देखिए, यहाँ बीच बीच में सिक्सटी से ऊपर तो जा ही नहीं रहा, बीच बीच में देखिए ये यहाँ गया था पीछे, जैसे कि हमने देखा था कि इस लेवल पे गया था तेजी से ऊपर, ये जो लेवल्स आपको दिख रहे हैं, तो उस समय आपको भी पता है, देखिए ये जो लेवल ऐसा था, यहाँ पर आप देखिए ये लेवल ऐसा था, ये था तकरीबन ग्यारह हज़ार पाँच सौ के आसपास। ये देखिए ये लेवल यहाँ से लेकर यहाँ तक, और ये लेवल देखिए, ये दोस्तों ऐसा लेवल था जब ये तेजी से सारे टाइम फ्रेम आपको बोल रहे थे कि जी हम बुलिश है। उस समय आप देखिए वन डे के टाइम फ्रेम भी बोल रहा था बुलिश है, और इंस्टेंट या कुछ ही दिनों के अंदर ये साढ़े ग्यारह हज़ार से साढ़े बारह हज़ार और लगभग तेरह हज़ार के आसपास ही टच करके भी आया, ठीक है ना, आसपास मतलब एग्जैक्ट नहीं, थोड़ा सा आसपास गया और टच करके आया, तो बहुत तेजी थी। लेकिन जब आपको पता लग गया जी वीक वाला सिक्सटी से नीचे आ गया है, तो कहीं ना कहीं तो वीकनेस आ रही है। अब ये वीकनेस बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी कैसे पता लगेगा? अगर ये फोर्टी से नीचे चला गया तो वीक हो जाएगा, वन डे का टाइम फ्रेम भी ऑब्वियसली फोर्टी से नीचे चले जाएगा तो ये वीक हो जाएगा, और फिर लास्ट में बचेगा ये।
तो यहाँ पर क्या है, बड़ी करेक्शन आ सकती है अगर ये 40 से नीचे आ गया, और अगर ये वन मंथ पे 40 से नीचे आ गया तो क्रैश आता है। तो वन मंथ क्रैशिंग के लिए है, वन वीक बड़ी करेक्शंस के लिए है, और ये वन डे के टाइम फ्रेम में छोटे मोटे जो मूवमेंट मिलते हैं उसके लिए। तो क्रैश आएगा इस पर, मार्केट अगर वन मंथ में नीचे जाता है, फोर्टी से नीचे जाता है तो क्रैशिंग पे लेके जाएगा। ये छोटे टाइम फ्रेम पे मतलब थोड़ा सा बड़ा करेक्शन पे लेके जाएगा और ये बहुत छोटे मोटे मूवमेंट देगा। तो इस तरीके से आप एनालिसिस करके अपना एक बायस्ड बना सकते हैं कि पर्टिकुलर चीज़ क्या कर रही है। अगर तीनों टाइम फ्रेम के अंदर वो ठीक लग रही है और ये वन डे की इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है जितनी इन दोनों की इंपॉर्टेंस है। अगर वन डे वाला आपको फिर भी ये कहता है कि जी मैं फिफ्टी पर हूँ लेकिन फोर्टी से ऊपर है, फोर्टी से ऊपर या फोर्टी के आसपास है, तो वो एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है बाय ऑन डिप्स की। और अगर सिक्सटी से ऊपर चल रहा है तो एक मोमेंटम दे रहा है वो तेज़ी वाला। लेकिन ये बुलिश होने चाहिए अगर आप बुलिश ट्रेड में हैं। और अगर ये दोनों बेरिश है, फोर्टी से नीचे अगर चल रहे हैं और उसके बाद आप ये वन डे का टाइम फ्रेम कंसिडर करते हैं तो चीज़ें उल्टी हो जाती है, यानी ये भी फोर्टी से नीचे होना चाहिए या सिक्सटी से ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो हम ये कह सकते हैं कि मार्केट के अंदर एक sentiment है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये ज़रूर समझ में आ गया कि मल्टीपल टाइम फ्रेम की सहायता से हम मार्केट को किस तरीके से समझ सकते हैं कि स्टॉक के अंदर स्ट्रेंथ क्या है। अब काफ़ी लोग technical analysis लगाएंगे मारुति का, लेकिन बहुत कम लोग हैं जो मल्टीपल टाइम फ्रेम यूज़ करते हैं। परसेंटेज कम है लेकिन कुछ लोग करते ज़रूर है। तो ये जो मल्टी टाइम फ्रेम हमने लगा लिया उससे हमें पता लग गया जी मारुति वन वीक में भी थोड़ा सा वीक हो रहा है, वन वीक के टाइम फ्रेम पे, और इसमें भी तो वीक दिख ही रहा है, सिर्फ इसमें ये बचा हुआ है, तो ये तो क्रैशिंग वाला ही है। तो हम थोड़ा सा रुक सकते हैं, भाई बहुत अच्छा ही मोमेंटम नहीं लग रहा, समझ नहीं आ रहा कब आएगा अच्छे से मोमेंटम, जब ये वन वीक वाला सिक्सटी क्रॉस कर लेगा। अगर इसने इसको क्रॉस कर दिया तो फिर हम वापस कह सकते हैं कि वापस स्ट्रॉन्ग हो गया, वापस ये तेज हो गया। एक स्टॉक दोस्तों और लगा के दिखा रहा हूं मैं आपको, और वो स्टॉक ऐसा है जो बहुत तेजी से भागा है हाल फिलहाल में, तो वो देख लेते हैं। तो स्टॉक का दोस्तों नाम है हुडको, ठीक है। तो हुडको हमने लगाया, सिर्फ हम ये चेक करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या कह रहा है। तो हुडको देखिए वन डे के टाइम फ्रेम पे बहुत तेजी से ऊपर भाग रहा है, ठीक है, सिक्सटी से ऊपर है। यहाँ लगाते हैं वन वीक का टाइम फ्रेम क्या कह रहा है, ये देखिए वन वीक का टाइम फ्रेम सिक्सटी से नीचे आया ही नहीं। देखिए कब से सिक्सटी से ऊपर चल रहा है, नवंबर दिसंबर से चल रहा है। दिसंबर में इसने क्रॉस करा था तब ये था लगभग सेवेंटी फाइव या हंड्रेड के आसपास था, और अभी देखिए तीन गुना हो चुका है। और यहाँ लगाते हैं हुडको, तो ये देखिए, है ना शानदार, मतलब मिड 2023 से ऊपर में ये ऊपर चला गया था। तो जब ये ऊपर चला गया था आपको पता लग गया था स्ट्रेंथ है ज़बरदस्त। तो पता लग रहा है ना आपको कि किस स्टॉक के अंदर स्ट्रेंथ है। अब यहाँ पर कोई इसको वीक कह सकता है? नहीं कह सकता। अगर ये वन डे के टाइम फ्रेम पे थोड़ा नीचे आता है, 40 के लेवल के आसपास आता है, फिर वापस ऊपर जाने की कोशिश करता है, तो वापस अपनी स्ट्रेंथ को मेंटेन कर रहा है। तो यही है दोस्तों कि इसी तरीके से हम ये देखते हैं कि किस स्टॉक के अंदर स्ट्रेंथ आ रही है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसको यहाँ खरीद लो, यहाँ खरीद लो या मारुति अभी ना खरीदो। ये कोई बाइंग एंड सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है। लेकिन आपको ये पता लग गया कि आप आ, उसके बारे में स्टॉक क्या कर रहा है, स्ट्रेंथ कैसी है। जब आपको एक चीज़ के बारे में पता लग जाता है कि स्टॉक स्ट्रेंथ में है, वीकनेस में है या समझ नहीं आ रहा है, तो आप उसके ऊपर फिर अपना खुद के हिसाब से, अपनी खुद की स्ट्रेटेजी के हिसाब से बाइंग एंड सेलिंग डिसीजन बना सकते हो कि आपको कहाँ खरीदना है, कब आपको स्टॉप लॉस लगाना है, कब आपको टारगेट लगाना है। वो डिपेंड करता है कि आप उसको कैसे कर सकते हो। तो ये दोस्तों कुछ मैंने एग्जांपल्स दिए कि किस तरीके से हम RSI multi time frame के अंदर यूज़ करके ये समझ सकते हैं कि मार्केट बुलिश है, बियरिश है, साइडवेज है, स्ट्रेंथ में है, कितने स्ट्रेंथ में है, बड़े स्ट्रेंथ में है या लोअर स्ट्रेंथ में है। ये बहुत ईजिली दोस्तों हमें समझ में आ जाता है। तो ये तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर, जल्दी जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।